लेकिन प्योर अणी पंता लगाने के लिए दोनों तन मेथड है एक तो सब कुछ आज बताओंगा तो हन्य को हैं तो हनी के बारे में हनी में कितने व्रैटिस हैं क्या हैं सब कुछ आज बताओंगा तो हनी पार्मिंग कैसे होता है वो भी बताओ तो चले फ्रेंड्स हनी पार्क के लिए हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल बटन क्लिक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा गाइस तौन फिर से भी पहुंच गया अभी यहां सिंतरी रॉप के लिए स्ट्रेट गए थे और बैक वाटर के लिए राइट गया था अभी हनी पार्क के लिए भी राइट जाएंगे हनी पार्क इदर से 9 किलो मिट्र होता है जोईडा रूट पे है इदर से हनी पार बोर्ड हर जगा है अभी है कि अब एडर पैली बार जा रहा है आपके दखेंग कि अभी है कि अज यह चौनार भाइग मैंना पुछपा यह कंद्यर करें फेली माई अल्या फोईर कर दूख जार हरा हुआ है कि तो आपको इदर से में पूरा यह कुछ यह कुछए है प्रेंट्स आपको पता है हनी बी को इस दुनिया का सबसे इंपॉर्टेंट स्पीशिस कहा गया है इसलिए बोलते हैं नो भी नो वी अगर पूरी दुनिया से भी खतम हो गई तो इस दुनिया का क्या होगा दुनिया रहेगी या ना रहेगी एक छोटे मक्खी में ऐसे क्या है कि अगर मक्खी नहीं रहेगी तो दुनिया ही नहीं रहेगी इस अब जाने जानेंगे आज वे इस बाक्स में मिनिमाम 15,000 तो 20,000 तक बीज हैं उन सबको एक एक क्वीन भी मेंटेन करती हैं हमारा पूरा वर्ड में 5 वरेटीस का हनी बीज हैं उसमें 4 वरेटीस का हमारा इंडिया में ही है एक मेलीफोन रेडीपनेंस करके एपिस दोर सेटा आप लोग देख सकते कि बड़ा बड़ा बिल्डिंग में बड़ा बड़ा ट्री में U शेप में जो नेस्ट बनाता है और एपिस दोर सेटा है एपिस पलोरिया बस लकरी के उपर अपना कॉलन बना लेती है इन दोनों को न एपिसरना इंडिका इसको पाल सक्ते ही ओर सिर्फ डर्क में उतना एपना नस्ट बना लेता है हमारे पास भी फ़्वही स्पीशियस है इयौभ्य और एक पूरा वर्ड में स्टिंग्लेस हनी भी आता है बहुत चटा वाला भी आता है उसको भी पाल सकते हैं वह भी से डार्प में अपना नेस्ट बना लेता है हमारे पास भी वह स्पीसियस है तेकि यसा वाला पांबो में इसको मेली फोन इडिपनेंट्स करके बुलाते हैं हमारा देश का लोग हमारा देश को भारत हनी बीस का मायका करके बुलाया गया है आप सबको लीच चरफी मावलूम होगा लीच लीच चरफी करें वैसे बी तेरिफी स्टार्ट है ऐसा वाला एक बॉक्स होता है साइड में फोल बनाते है होल बनाके हाट डरवा के बैट करवा लेते हैं बैट करवाने के लिए 2-3,000 चार्ज है बैट करवने से एक तो पर्मनेंटली पैलस नहीं आती है और एक जॉइंट पन कम हो जाती है उसका जो स्टिंग होता है स्टिंग में केमिकल होता है उस केमिकल हमारा बलेट के साथ र कोई जिन्दा नहीं रह सकते हैं क्योंकि जो भी हम लोग कुछ खाना खा रहें जिन्दा है तो बीस के उनसे हम लोग जिन्दा है 80% पॉलेशन रुट क्या हम पराग इस परचे बोलते हैं वो हनी भी करता है बाग के जो दूसरे एंगसेट कर लेता है बटरफ्लाइ होंगे बर्ड्स होंगे यानि हवासे भी हो जाता है अब जो 75% बीस का नाश हो रहा है वो तो हम लोग की कर रहे है हम सब क्या कर रहे है आस बी को छोड़के जी के पीछे भाग रहे है 3G, 4G, 5G करके इसकी ओजन से 20 का डेथ हो रहा है सबको हनी चाहिए लेकिन हनी भी किसी को भी नहीं चाहिए हमारा आँखों का सामने वो एक विलन जैसा है लेकिन उसकी ओजन से हम लोग आस जिन्दा है करके किसी को भी नहीं माल बॉक्स ओपन करने से पहले एक नॉक करना पड़ेगा हमारा घर में को आएंगे तो एक बेल सिस्टम होता है बिल बजा के अंदर आता है एनि दोर नॉक करतों आते ही है अभी क्या हो चुका है सबके पास मोबैल है एक मेसेज कर लेते हैं कि मैं आपके घर में आ रहा हूं करक लेकिन इदर क्या होता है बिना नॉक करने से हमने बॉक्स को ओपन किया तो सारे भी जूटके चले जाते हैं इसलिए हम लोग इसको क्या करते हैं नॉक करने से सोलजर से पूला अलट होकर क्वीन भी को जप्ला सेक्रेटी कवर कर लेते हैं हम जो भी ड्राइगोन ना वैस्प लोग क्या करते हैं इनको खाने के लिए देखते रहते हैं अगर हमने फ्रेम को बाहर निकाल आया उदर वो दूसरे इंसेक्ट आकर नॉर्मल भी मिलने की वज़ा इसकी मुझ इंसेक्ट के मुझ में क्वीन भी मिला तो इनका जो लाइफ होता है ना उदर धिर पास वी आये तो अब शालें रहन, मोमेंट बंद कीजिए अटराइफ। इसमें भी 4 रेटिस का हनी भीज है Soldiers, Workers, Male और Queen भी करके Soldiers, Workers, Male का एज होता है 4 महिना और Queen भी का एज होता है 4 साल जैसे Queen भी को मालूम पड़ेगा कि मैं मरने माली है मरेश खत्म होने वाला है करके तबी Queen भी नेचर में जाती है नेचर में जाके एक Royal Jilly को लाती है Royal Jilly को लाकर एक कौमन एको फीड करती है कौमन एक इस पहला 4 महिना रहता था उस Royal Jilly फीड करने के बाद 4 साल बढ़ जाता है इसलिए World का पूरा Scientist Queen का पिछे ही है Royal Jilly की है इंसान का एज है 100 साल अभी ओ भी नहीं है 7 से तर लास्ट है बाइचान से Royal Jilly इंसान को मिला कि इंसान 100 की जगा 1000 साल जी सकता है और 1000 साल इंसान को मिला तो जो भी बचा पुछे नेचर करनाश करना है इंसान ओ भी कर लेगा इसलिए Royal Jilly हमें नहीं चेहे गर के इनलोग 1 डॉप हनी बनाने के लिए इस बॉक्स से मिनिमम 500 टाम आते जाते करते हैं वैसे 1 kg हनी बनाने के लिए इनको फूरा 40 लाफ लॉर का नेक्टर होना पड़ेगा इंसान पूरा वर्ड को तीन बार गुमा कर आएंगे जितना महनत लगेगा तो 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 ना महनत इनको सिर्फ 1 kg हनी बनाने में लग जाता है यह पूरा फीमेल और कर से इसके दर आपको दीख रहा है छोटा सा चावल का शेप में एक वह फस्त डे का एक है और एक शेद में ससी से में बन जाता है इसको नार्वा कहते है टूंटीवन टूंटीटू डे में पूरा एक हनी भी बन जाता है इस और गाओ मेल है यह इसको दो में माल जाता है अबसा यह प्शच दोला पीछ यज़ सादेज़ को पाटता है एक हम बन जाता सादेड़ों यह वह भीष़गा है इसके निल्दा आट शेज़़गा है कि इसके अंदर पूरा हनी बर चुका है इसा हनी स्टोर करके ऊपर ऐसा वला सील बनाता है कि इस सील को हमें निकालते और ओपन करना पड़ेगा जालत है हमें आपका लग अच्छा है थोड़ा पिछे कोई मुमेंट मत किजिए मुमेंट मत करो हाथ आगे मत करो आपको एक विए ता अपको कुए ना तो क्वीन को देखे विए पकोट अपने से झुटी कवर हेटा है इस यह आसानी से प्रीन भी नहीं दिखती है इधे इस ब दीज बाड़ी होते है आस customer 32 अती ठेमिल रोम में करते सोपर में नहीं करेगी इसभर मेड़ियों करेगी इस बाक्स का हनी को हम नहीं हाथ लगाते हैं इनके लिए चोड़ देते हैं सब को दिखाना लेकिन बहुत चोटा होता है लेकिन दहुत चोटा होता है दीके ऐसा इसको लार्वा कहते है और 17 डेस में एक प्यूपा बन जाता है इसा चोटा सा एक बॉड़ी रेडी हो जाती है उसका विंग्स अगर आती है इसको प्यूपा करके बोलते हैं और प्यूपा कर दो चोटा है और 21-22 डे में पूरा एक बी बन जाता है इसा बी बन जाता है इसा बी बन जाता है हर एक इंसान हर एक तरीका दिखा देता है लेकिन प्यूर हनई पता लगाने के लिए 2-2 method है एक तो एक लेप्टेस में देने से प्यूर हनी खाने से मुँप में सलेवा बढ़ जाता है लाला जो बोलते है वो बढ़ जाता है और एक टेंग पुरा क्लीन होती है एम्टी समग मलने से पेट में चोट असा जलन फिल आ जाती है कॉलस्टर को बर्निंग करता है वो प्योर हनी है उसके अलावा लैप टेस्ट में देने से देखें एवाला डूबलिकेट हनी है क्रिस्टल हो चुका है ये प्योर हनी है ऐसा क्रिस्टल हो चुका है देखें उप पुराना होता है इतना इसका मेडिसन अलू बढ़ता जाता है प्योर हनी जदा स्वीट नहीं होता है थोड़ा कट्टा कड़वा में होता है और प्योर हनी जाड़ा नहीं आता है बहुत पतला आता है ऐसा पतला आता है इसलिए आल्टी विशले हम सब कुछ बना सकते लेकिन एक टेबल सपून हनी बनाती है एक टेबल सबसपून हनी बनने पूरा इस बी का लाइफ कतम हो जाती है कि दर्टी के पर आपको हाइस मिक्सिंग और दो काहाने में बनती है कि इस वाल भी मिस्री अंतर है कि मिस्री मंजंडी राड़ा अंतर है इडी वन वश्य के दू 90 ग्रांग में कड़ में जिन्तपा माड़ता है कि अब अब जेंट अब नेमंगे 99% अब चाहिए 99% अब आज जेंट अब नेमंगे 200 पर केजी केजी ना हुँआ जब शीगत आले निम कड़ेगा घर चागे शिवारा शीगत तुम्बा कड़े सीटर ने इंद एक बोक्स में वन येर में कितना हनी मिलता है बारा से पंद्रा कि देगे ब sent it एक कि मतलब महिने कारएन है में निकाले से अक्तोर बंश के अथूबर मेरे निकालते हैं एक सांव मेंस के निकार इसमें है एभी सैंते में वेक शेगेरोस तुम्पर कर शुद्च में प्रिया से मीइज करो सब्स्सक्रा क्ब करनेा वा फ्रिट जोगा ऊंड एक साल में 90 ग्रम से कम हने चलता होता है okay जो भी मेडिसन लांट बोलते है ज्यादा प्लांट प्लांट को लिटा है तो हनी 5000 पर केजी 5000 पर केजी अब यह नॉर्मल आपको 1000 पर केजी अदर फ्लोवर इनके लिए रैंड के लिए यह भाण बी के लिए बारिश के बाद आप तो पर वने में यह वाला हनी मिलेगा रोज़ुत के बुलाते इसको क्या बलते है रोसृट.. रोसृोट का हनी है मल्टि फ्लाय का हनी है मेर्च हम की मल्लोट का हनी है तो मैडिसिन कंटेंड टोलों मे एक की आता है लेकिन श्रेत लेकिन इससे भी टेस्ट में आच्चा होगा मैं की इसल्ग हनी है यह साल में एक ही बार मिलता है में मार्च में सारे फ्लॉरिंग होता है तो उसका है में मार्च कहाली है मेडिसन कंटेंग दोजों में यह क्या आता है लेकि टेंस में इससे में वाला अच्छा आता है आता है